तो दोस्तों देखिए मार्केट जैसी मिठाय घर में बनके तयार है और बहुत ही कम खर्चा में कम सामगडी में अब देखिए कितना बढ़िया मिठाय बनके तयार है इसको मैं तोड की दिखा रही हूँ यह कितना दानेदार है देखिए दानेदार और यह देखिए इसके अ करते हैं मिठाय बनाना शुरू करती है जैस याराम दोस्तों तो SPJ कीचेन में आपका स्वागत है आज में बनाने जा रही हूं बहुत कम खर्चा में बहुत स्वादिष्ट मिठाय दिवाली के लिए तो जिसके लिए देखिए मैं सूझी समिठाय तयार करूंगी पहले मैं इ तो देखे, मैं चार चमच नारियत के गुरा दाली हूँ, और थोड़ी से गूर ली हूँ, तो इन चार चमच के लगवा, टुकडी करके मैं गूर ले ली हूँ, पहले मैं बादाम को थोड़ी से चला लेती हूं, मिक्सी में, फिर मैं गूर डालूँगे, क्योंकि बादाम थ गूर और में मिक्स कर दूँ इसको मिक्सी में देखिए तैयार हो गया है इसको में कटोड़ी में निकाल कर रख लेती हैं देखिए कितने बर्यां खोए की तरह हो गया है अब मैं क्या करूंगी एक पैंच रहाऊंगी जिसमें डालूंगी एक देख चमच बरी चमच से घी देशी घी डालना है दोस्तों इसमें तेल नहीं डालना है घी ही डालना है क्योंकि तेल डाल देजिएगा तो मिठाय की टेस्ट खराब हो जाएगी अब इसमें मैं बारीक बाली सूजी ले रही हुई एक कटोड़ी मोटी सूजी हुँ आपके पास तो आप थोड़ी मिक्सी में चला लेजिए देखिए इसको मैं चलाऊंगी थोड़ी देख दोस्तों आप हमारा चैनल सब्सक्राब नहीं किये हो तो जल्दी कर लेना और ब भी बनाऊं तो आपके सामने जल्दी उपस्तित हो जाऊं और आप हमारा वीडियो जल्दी जल्दी देख सको देखिए थोड़ी दिर में चलाऊंगी इसका कलर थोड़ा सा चैन्जी करना है थोड़ा कलर चैन्ज होने लगा है अब इसमें में डालूंगी दो चमच घर की ताजी मलाई आजी मलाया ये खोये के भी काम करेगा और ये घीका भी काम करेगा इसको बर्यात चला लूंगी अब इसमें में डालूंगी चीनी पाउडर इसी कटोरी से मैं enquी चीनी पाउडर जिस कटोरी से मैं सूझी लीँँ तो मैं एक बार नहीं डाल रहे हूं मैं धिरे धिरे डाल रहे हूं मिलाती जारे हैं। बागी पॉर्डर में आप डाल देती हूं और मिला देती हूं लो फ्लेम पर मुझे चलाते सुजी को दोस्तों अब इसमें एक दू चमच दूद्ध डाल दूँगी मैं। दूद्ध डालूँगी तो चीनी जो है घूल जाएगी और मिक्स बढ़ियां से। दोस्तों देखे दिवाली का समय चल रहा है। तो फटा के भी फूट रहे हैं। और हमारी मिठाए भी बन रह ही है। हो गया है मिक्स थोरी दिरों चलाओंगी दिमी आज पर। हमारी हैं से मिक्स हो जाएगी हमारी सुजी देखिए। देखिए हो गया है मैं फ्लेम अब कर दी हूँ इसको एक थाली में निकाल लेती हूँ। तब तक थोरा ठंडा हो रहा है तब तक मैं यह देख लेती हूँ मिस्राण। इसकी मैं छोटे-छोटे लड़ू बनाके रख लेती हूँ। क्योंकि इसको मुझे बीच में भरना है। मैं पेरा तयार करूंगी मिठाए उसके बीच में भरना है। तो मैं छोटी-छोटी बॉल बनाके तयार कर लेती हूँ पहले। देखे इस परकार से। तयार हो गये हैं। अब मैं यह मिस्राण देख लेती हूँ सुजी वाली। यह भी ठंडा हो गया है। इसको मैं मिला लेती हूँ। अब मैं पेरा तयार कर रही हूँ। तो पहले मैं ऐसे लूँगी ऐसे बॉल बनाके ऐसे इसकी लोई तयार कर लूँगी। और इसमें यह बॉल उठाऊंगी। इस प्रकार से रखूंगी। और इसको सील कर दूँगी। देखे इस प्रकार से। फिर ऐसे तयार करके गोली बनाके देखे ऐसे हथेली से दवाओंगी और साइड साइड ऐसे हथेली से मैं बना दूँगी। यह पेरा सिफ में आ जाएगा। देखे इस प्रकार से। देखे तयार होगी है न मिठाएं। इस प्रकार में दूश्की मिठाएं तयार कर रही हूँ। देखे थोरी थोरी साइड से भी ऐसे घुमाऊंगी हथेली से और उसके बाद में उपर से भी थोरी दवाऊंगी। बहुत बढ़िया सेफ में मिठाएं तयार हो जाएगी। देखे लेजी। अब मिठाएं सजाने के लिए मैं रखी हूँ मिठाएं की डब्बा। मिठाएं के डब्बे में यह मिठाएं सजाऊंगी। मैं बिलकुल मार्केट की तरह लगेगा। देखे तीयार हो गी है सभी मिठा है Akram और इसको भी में मैं बना कर रख लेती हूँ कि अब इसको थोड़ी से सब्सक्राइब होग आ समय चैज Mart चर उना सत्थmen तो दोस्तों हमारा वीडियो एंड तक देखने के लिए आपको बहुत भबहुत धन्यवाद दोस्तों अगले वीडियो में अलग रिस्पी के साथ तप